नमस्कार, मैं हूं सुमन कुमार, tv9 bharatvarsh में आप सभी का स्वागत है। UPSC का रिजल्ट आ गया। हमने कई हिस्सों से आपको दिखाया कि कैसे कैसे इस बार के कैसे टॉपर्स बने हैं लड़के लड़कियां। इस वक्त हम जहां हैं वहां आपके किस्से कहानियां कई बार आपने सुनी होगी। इस बार भी आपने सुना कि आ, ऐसे ऐसे घरों से बच्चे ias बने हैं जहां कभी उम्मीद भी नहीं की जा सकती कि उन्होंने सरकारी नौकरी में जा सकते हैं। इस वक्त 18वां rank all India rank Siddharth Shukla ji का है। फिलहाल वो नहीं है, उनके फादर से हम इसलिए बात करेंगे कि इन्होंने भी UPSC की तैयारी की थी। खुद तैयारी करने के बाद ये तो ias नहीं बन पाए, लेकिन इनका बेटा ias बना। तो सबसे पहले श्रीकांत जी, आपको बहुत बहुत tv9 की तरफ से शुक्रिया और शुभकामना कि आप लोगों ने, आपने कमाल कर दिया।
आप, आप आपको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं।
क्योंकि सपना, क्योंकि देखिए पूर्वांचल मतलब इसलिए हम चर्चा कर देते हैं मित्रों की सबसे ज़्यादा अगर UPSC में भीड़ है तो वो पूर्वांचल वासियों का, क्योंकि वहाँ की जो आबो हवा है या बचपन से एक सपना जब देखने की बात करते हैं तो सबसे कहते हैं कलेक्टर ही बनिए।
जी जी।
तो आप भी कलेक्टर बनने के लिए सोच रहे थे?
नहीं, सोच रखते नहीं, हमारे बाबा थे, उनका सपना था कि मेरा जो है पोता बहुत होनहार है पढ़ने में और ये कलेक्टर बनेगा।
अच्छा,
तो वहाँ से हम एक वही टीन वाला संदूक का बक्सा लेके निकले थे और वो बक्सा लेके आए थे ias बनने के लिए।
बक्सा लेके निकले थे। हाँ,
तो मेहनत किए लेकिन सफल नहीं हुए। लेकिन ये सपना बना रहा कि आ, हम नहीं बन सके तो हो सकता है मेरे बेटे में, मैंने अपने अक्स को देखा कि शायद वो बन जाए।
एक सपना देखना, खुद न बनना, फिर बेटा तक आना, कई बार सपने टूटे होंगे, कई बार सपने जो हैं वो बिखरे होंगे कि कैसे, क्योंकि जहां आप रह रहे हैं बहुत सारी परेशानियां हैं।
जी। साहब, आपने अभी एक बात कही कि पूर्वांचल के लोगों में एक जुनून होता है ias बनने का। दो तीन कारण है पूर्वांचल के लोगों के पास, क्योंकि वहाँ संसाधन और कुछ करने के लिए है नहीं, बहुत कम है, बड़े सीमित संसाधन है, नॉन इंडस्ट्रियल एरिया है।
है नहीं
तो हर आदमी अपने जीवन की सिक्योरिटी के लिए सोचता है कि ias बन जाएं, अधिकारी बन जाएं, जीवन सिक्योर हो जाए।
कि उनकी चमचमाती हुई गाड़ियां देखती हो और फिर वो सेवाएं जो उनका
और हाँ, मतलब वो सेवाएं। और एक जानते हैं कि भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था को कहा जाता है कि राजकुमार राजा लोगों की नौकर।
राजा लोगों के। हाँ,
तो वो जो सपना होता है राजा बनने का आदमी के दिमाग में, उस सपने के कारण लोग राजा ही बनना चाहते हैं। तो मैं भी राजा बनना चाह रहा था और जब नहीं बन सका तो मेरे बेटे ने जब बारहवीं पास की तो मेरी किताबें देखता था बार बार, तो कहता था पापा आपने बड़े नोट्स बनाए हैं, बड़ी किताबें पढ़ी हैं, आ, मैं ias बनना चाहता हूँ।
अच्छा।
तो मैंने कहा कि तुम बनना चाहते हो तो बनो, पूरी आज़ादी है तुमको।
अच्छा,
तो बारहवीं तक तो वो ऐसे मैथ साइंस साइड से पढ़ रहा था।
फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से, पीसीएम से था। लेकिन उसने फिर ग्रेजुएशन में उसने आर्ट्स साइंस लिया, हिस्ट्री ऑनर्स डीयू से।
अच्छा।
सबने पूछा सिर्फ सिर्फ कि UPSC के लिए हिस्ट्री ऑनर्स में सब्जेक्ट रखूँगा अपना अपना और मैं ias बनूंगा।
ias बनने के लिए, UPSC के लिए। हाँ।
तो बीए फर्स्ट ईयर से उसने ये सोच लिया कि हमें ias बनने के लिए पढ़ाई करनी है।
अच्छा।
जी
तैयारी यहीं बैठ के करता था, कहाँ करते थे?
नहीं, ये यही जहाँ हम बैठे हुए हैं जी, ये ये आपको जो अलमीरा लकड़ी की दिखाई दे रही है, ये मैंने किसी जगह से इकट्ठा करके अपने लिए बनवाई थी मेरी बहन ने।
ये आप हम्म हम्म। अच्छा।
उन्नीस सौ निन्यानवे बनाए में बनाई गई थी। और इसके बाद वही जो जगह ये अलमारी किताबों की, वो मेरी अलमारी फिर शिफ्ट हो गई सिद्धार्थ को। अब यहाँ मेरी किताबों की जगह हाँ बेटे को शिफ्ट हो गई।
पिता की संपत्ति <laughs> बेटे को चला गया।
अब इनमें किताबें सिद्धार्थ की रहने लगी और ये जो कुर्सी मेरी थी, मैं दूसरी जगह शिफ्ट हो गया, सिद्धार्थ यहाँ शिफ्ट हो गया।
हाँ, सीधा करने लगे। हाँ, वो यहाँ शिफ्ट हो गया।
जी
बड़े गजब की कहानी है दोस्तों, क्योंकि हम सुनते हैं कि एक पिता अगर चाहे तो अपने पुत्र को बहुत कुछ बना सकता है। यहाँ हमने देखा कि इन्होंने सपना, इनके सपना नहीं बल्कि इनके दादाजी का सपना, आपका सपना टूटा, क्योंकि आप जब UPSC कितने कहाँ तक पहुँचे थे प्रीलिम में और
जी। आ, मैंने नहीं नहीं प्रीलिम्स वगैरह हमने क्वालिफाई किया था और लेकिन फिर दो अटेम्प्ट में हम प्रीलिम्स भी कर सके, बाद में हम और जगह तक मैं बहुत आगे तक नहीं पहुंच पाए।
किया? हाँ। अच्छा, तो पेशा क्या आपने चुना फिर उसके बाद?
तो
क्या फिर बच्चों को पढ़ाना शुरू?
नहीं, हमने उसके बाद पेशा के लिए हमने सोचा है कि साहब फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए विदेशों से ई सी बी मतलब एक्सटर्नल कमर्शियल बारोइंग के लिए काम करने लगे, तो उसमें मुझे कुछ पैसे आने लगे।
हाँ। अच्छा।
फिर बाद में मनमोहन सरकार में बैंक गारंटी वगैरह बाहर देना बंद हो गया, तो हमारा वो जो मंदी आई थी, उधारी आर्थिक मंदी आई थी 2008 में, उसके बाद हमारे काम ठप हो गए।
हाँ हाँ, आर्थिक मंदी
तो फिर रियल इस्टेट में हाथ आजमाया और आप लोगों के पेशे में मतलब मुझे थोड़ी महारत हासिल थी, तो मैं जर्नलिज्म में पहले आज अखबार में कुछ लिख दिया करता था, स्वतंत्र भारत में, फिर मैगजीनों में लिखने लगा।
अच्छा। अच्छा।
तो लोग मुझे छोटी छोटी जो मैगजीनें आती हैं लोगों की, उसमें लोगों ने मुझे पॉलिटिकल एडिटर का पद दे दिया कि चल शुक्ला जी इसमें लिखो।
अच्छा।
तो यही मतलब जर्नलिज्म में भी अपना हाथ आजमाने लगा, थोड़े बहुत पैसे वहाँ से आ जाते।
मैंने ज्ञान को हर तरफ आपने बांटा।
बांटा नहीं, अब कहने का मतलब यह है कि कोशिश ये करते रहे कि कहीं ना कहीं से मैं भी कोई ना कुछ एक आधार अपना बना लूँ जीवन के लिए, चाहे रियल इस्टेट में बना लूँ, चाहे फाइनेंशियल सर्विसेज में बना लूँ या जर्नलिज्म में ही बना लूँ, लेकिन कई आयामों के कारण मैं किसी एक आयाम में नहीं जा सका।
नहीं पहुंच सका।
आज भी वही है, ऐसा नहीं है कि आज कोई बहुत बड़ा तीर मैंने मार लिया है। अभी भी उसी पेशो पेश में रहता हूँ कि साहब जर्नलिज्म कर लूँ कि फाइनेंशियल सर्विसेज कर लूँ कि रियल इस्टेट के काम कर लूँ। तो सफलता तो मिलती नहीं है, थोड़ी बहुत हाथ पैर मारते रहते हैं, लड़ाई चलती है, कभी कभी कुछ कमा लेते हैं, कभी कभी नहीं कमाते हैं, <laughs> लेकिन लेकिन यहाँ की हमारा जो उत्तर प्रदेश का एक कल्चर है, वो कल्चर है जॉइंट फैमिली का।
लड़ाई चल रही है अपने अपने आप से। हाँ। हाँ। हाँ।
और हमारे बाप ने ऐसा संस्कार दिया कि हमारे सारे परिवार एकत्रित रहते थे, एक साथ चार भाई।
एक साथ।
तो हम जब यहाँ आए तो मेरा बड़ा भाई, आपको बताऊंगा तो बड़ा आपको लगेगा कि क्या स्टोरी है। मैं जब आया तो मैं पढ़ने के लिए ट्यूशन पढ़ाता था कि भाई मैं अपने कोचिंग की किताबें कहाँ से लाऊंगा।
अच्छा। हाँ।
और मेरी बहन कहती थी नहीं तो तुम ट्यूशन मत पढ़ाओ। मेरी बहन भी बहुत सामान्य परिवार की है, उसके पति जो है एक फैक्ट्री में काम करते थे और वो सिलाई करती थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरी बहन कहती थी कि तुम मत ट्यूशन पढ़ाओ, सिर्फ तुम अपने पढ़ाई पे ध्यान दो, मैं सिलाई ज़्यादा कर लूँगी।
वो अच्छा। अच्छा, सिलाई ज़्यादा कर लो।
हाँ सिलाई ज़्यादा कर लूँगी, मैं ज़्यादा कच्चे, हाँ यहीं रहती हैं, उन्होंने ही हम लोगों को यहाँ बुलाया पढ़ाने के लिए, मेरी बड़ी बहन ने ही, कि श्रीकांत को ias मैं बनाऊँगी।
वो यहीं रहती थी या? ओ, क्या बात।
तो वो सिलाई करती थी कि नहीं तुम पढ़ो और मैं सिलाई करके तुमको पढ़ाऊँगी। तो मुझे अच्छा नहीं लगता था कि नहीं ऐसा नहीं है, मुझे भी कुछ करना चाहिए। तो मैं बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता था। ट्यूशन से बहुत कुछ नहीं हो पाता था। तो मेरे बड़े भाई आ गए यहाँ पे कि मैं भी चलता हूँ, कुछ काम करूँगा वहाँ पे और श्रीकांत की पढ़ाई में सहयोग करूँगा, यानी मेरी पढ़ाई में। तो उनको कोई काम नहीं मिला तो वो नरेला के बस स्टैंड पर चाय बेचते थे। तो उन्होंने कहा कि चाय बेचूंगा तो इससे कुछ पैसा आएगा तो सिद्धार्थ श्रीकांत के लिए किताबें आ जाएंगी उससे।
एक ब्राह्मण परिवार को इतनी सारी चीज़ें कि वो पूर्वांचल में बड़ी अजीब सी विडम्बना है कि आप गांव, पद, प्रतिष्ठा और तमाम सारी चीज़ें देखी जाती है।
जी
चाय बेचना बहुत ही ऐसा माना जाता है कि आप चाय नहीं बेच सकते, है ना।
जी जी जी
लेकिन वो सपना था कि भाई में हम भाई को हमें ias बनानी है।
बिल्कुल बिल्कुल
बहन को, बहन के सपना ये था कि ias बनाना है तो इसलिए हम सब कुछ कर लें,
जी कर लें। ये मतलब मेरे परिवार का डेडिकेशन, मैं अपने परिवार में सबसे छोटा हूँ, सबसे लविंग हूँ। और उन लोगों को ये लगा कि नहीं श्रीकांत कर सकता, अगर श्रीकांत ये कर लिया तो हम सारे लोगों के दुख कट जाएंगे।
दुख कट जाए।
तो इसलिए सारे लोग ये लगे रहते थे। प्राथमिक चीज़ थी कि उनकी मोहब्बत, हमारे परिवार में जो मोहब्बत है एक दूसरे के प्रति, वो सबसे बड़ा मूल कारण था। और इसी कारण से सारे लोग लगे रहे, मेरा भाई भी लगा रहा। आज के दिन में भी सिद्धार्थ, मैं बता रहा हूँ कि मेरे काम धाम बहुत कुछ नहीं चलते हैं। तो मेरा बड़ा भाई यहाँ पे DSIDC में हार्टिकल्चर के ठेकेदार हैं।
अच्छा, पहले चाय बेचे, फिर उसके बाद फिर ठेकेदारी और वाह क्या बात,
तो वो हाँ धीरे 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 काम कर रहे हैं, मतलब फिर कबाड़ा उठाते थे, बेचते थे। इसके बाद फिर उनको हार्टिकल्चर में ठेका का काम मिल गया। अब DSIDC में ठीक ठाक ठेकेदार हैं।
वाह।
तो उस कमाई से उन्होंने जो है, उन्होंने कहा कि श्रीकांत तुम जो काम करते हो, चाहे तुम्हारे पॉलिटिकल एस्पिरेशन हो, चाहे तुम्हारे जर्नलिज्म की या बिजनेस की हो, तुम अपना काम करो। रही बात सिद्धार्थ की है तो उसके लिए काफ़ी है, मुझे वो ठेके का काम मिल गया है, तो अब मैं वो काम करूँगा।
तो उसकी पढ़ाई के लिए ठेके उसके पैसे से या कुछ कैसे?
बड़े मतलब ये है कि जनरली लोग बताते नहीं हैं, उसकी पढ़ाई के लिए वो ठेके करते थे, क्योंकि मजदूर कम लगते हैं तो ठेके में पैसा बच जाता है।
तो होता क्या था कि मजदूर कम लगते हैं, ठेके में पैसा बच जाता है। तो कभी-कभी होता था कि एक हज़ार गड्ढे करने हैं पौधे लगाने के लिए, आ गया D S I D C के एक हज़ार प्लांट लगाने हैं, तो उसको गड्ढे करवाने में बहुत पैसे लगेंगे मजदूरों को लगाने में।
लगा हाँ,
तो मेरे भाई क्या करते थे कि दिन में तो नहीं, रात में ये जो सिद्धार्थ ias बना है इसको ही उठा के ले जाते और सिद्धार्थ ही सौ गड्ढे करके आ जाता रात में, कि सौ गड्ढे मैं ही कर दूंगा बड़े पापा, तो आपके सौ गड्ढों का पैसा बच जाए, बच जाएगा।
पैसा तो बच जाएगा।
तो ये मतलब बड़ी तो ये इस तरह से हम लोग काम किए हैं।
हाँ दोस्तों, सुनने में तो आपको अजीब नहीं लग रहा होगा, सुनने में आप अगर बहुत, क्योंकि हम मिडिल मिडिल क्लास फैमिली से जब भी आते हैं, लोअर क्लास फैमिली से जब आते हैं, तो उनकी कहानी कमोबेश यही होती है। चमचमाती हुई सड़कें आपको दिखती है, ये बहुत अच्छे घर, बंगले और तमाम सारी चीज़ें एक ias का दिखता है, लेकिन उसके पीछे की कहानी जो है, यानी नींव की ईंट, वो परिवार ही होता है। और परिवार आप देख रहे हैं, सुन रहे हो, तो आप सोच रहे होंगे कि एक परिवार को कहाँ कहाँ कैसे कैसे अपनी सारी ख्वाहिशें मारनी पड़ती है कि हमें अपने एक बच्चे को बनाना है। शुक्ला जी बताइए कि अब तो सपना आपका पूरा हो गया, अब इससे क्या उम्मीद करते हैं कि वो सिद्धार्थ आपको क्या दे?
बिल्कुल। टू बी वेरी फ्रैंक, मैं आपको बताऊं कि मैं एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ। उत्तर प्रदेश में जो गार्ड्स हैं, चौकीदार हैं, उनकी लड़ाई भी लड़ता हूँ, रेलवे कर्मचारियों की लड़ाई लड़ता हूँ, गरीब लोगों के लिए मैंने बहुत लड़ाई लड़ी है, मैं जेल भी काटा हूँ। मेरा सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि इस देश को एक धरोहर मिले, एक ऐसा अधिकारी मिले जो जिस ज़िले में जाए तो उस ज़िले के एजुकेशन व्यवस्था को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, और जो ग्रामीण आदमी हैं, जो आप अभी कहे कि ये रायसीना हिल की चमक तो गांव में ना दे सके, लेकिन गांव की जो बेसिक सहूलियत है उससे किसी को महरूम भी ना रख सके, इसलिए हम चाहते हैं कि सिद्धार्थ ऐसा।
हाँ, अगर मुकद्दर ने चाहा कि कलेक्टर के तौर पे आपका बेटा सामने हो और आप लड़ाई लड़ने के लिए जा रहे हैं चौकीदारों का, फिर कैसा होगा वो?
ये सवाल आपने पूछा, ये सवाल एक दिन जो है मेरे बेटे, छोटे बेटे ने भी पूछ लिया था कि पापा भाई आप तो बड़े आरटीआई लगाते हो और आरटीआई लगा के आप भ्रष्टाचार का खुलासा करते हो, अब कल के दिन भैया कलेक्टर हो जाएंगे, तब नहीं हुए थे ये, तो आप क्या करोगे? मैंने कहा मेरा दौर वही जारी रहेगा। अगर मुझे लगा किसी शहर में सिद्धार्थ ने कहीं से कोई भ्रष्टाचार किया है तो वही धरना प्रदर्शन होगा, वही आरटीआई लगेगी।
फिर पापा पूछेंगे कि बेटा तुम अब क्या करोगे?
हाँ, वो सवाल है कि बेटा अपना तय करे, क्योंकि उस समय वो एक भारत सरकार का प्रशासनिक अधिकारी है और मैं एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ, मैं अपना दायित्व निभाऊंगा, वो अपना दायित्व निभाऊंगा।
अधिकारी हो, मैं एक्टिविस्ट ही रहूंगा, शुक्ला जी एक्टिविस्ट ही रहेंगे।
मैं, मैं, मैं जीवन भर यही रहूँगा। मेरे सपने में यही है कि सोशल रिफॉर्म होना चाहिए।
अब कितने और लोगों को ias बनाना है, क्योंकि एक बेटा तो बना, क्योंकि आपकी ख्वाहिश और भी होगी, क्योंकि सिर्फ परिवार ही खत्म नहीं होता, एक सपना यहाँ तक अंजाम तक पहुँचा, और भी बच्चे होंगे।
आपको बताऊं कि इतने छोटे संसाधन हैं, लेकिन इतने छोटे संसाधनों में हम यही नहीं रुके थे कि अपने बेटे को बनाते, हम अपने दोस्तों के बच्चों को भी ले आए और यहाँ पढ़ाने लगे और आज भी पढ़ा रहे हैं, आज भी पढ़ा रहे हैं।
अच्छा जी, पढ़ा रहे
जो भी बच्चा, मेरे दोस्त कहते कि श्रीकांत भाई आप पढ़े लिखे आदमी, मैं अपना बच्चा भेज दूँ? मैंने कहा बिल्कुल भेजो, खाना पीना यहीं खिलाएं पिलाएंगे, जो भी होगा देखा जाएगा, साथ मिल के करेंगे। आज भी पढ़ाते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि देश को अगर सौ अच्छे ias मिल जाएं, प्रशासनिक अधिकारी मिल जाएं, तो उनके हालात, उनके घर के हालात, उनकी ज़िंदगी तो बेहतर होगी और देश के हालात भी अच्छे होंगे।
बहुत बेहतर होगी। चलिए श्रीकांत जी के साथ और भी बहुत सारे लोग हैं, क्योंकि मैंने बताया कि एक ias बनना, उसके पीछे की कहानी, उनके पीछे की ऐसे ऐसे दास्तां जो हम आप शायद सुनते नहीं हैं टीवी पे, क्योंकि हम तो बहुत सारी चीज़ें लाइट, कैमरा, एक्शन, फोटो और सब चीज़ें दिखाते हैं, लेकिन जब हम इसके पीछे जाते हैं तो हम देखते हैं कि वो हिंदुस्तान जिसे जिसे आप सिर्फ पढ़ते हैं, उसे आप जब महसूस कीजिएगा तब पता चलेगा कि एक ias, एक परिवार, ऐसे गरीब परिवार का कैसे सपने देखने में जनरेशन टू जनरेशन पे करना पड़ता है। दादाजी ने देखा, पिताजी ने किया और उसको बेटे को मिला। अब बेटे की जिम्मेदारी ये बनती है कि इन तीनों जनरेशन को देखे, अपने आगे की जो भविष्य है उसे भी देखे, देश को भी देखे, समाज को देखे। बहुत बड़ी जिम्मेदारी सिद्धार्थ पे है। अब जरा सिद्धार्थ के मम्मी से पूछ लीजिए, बिना कोट पैंट।
जब पापा का बर्थडे होता था, सुबह उठ करके कोट पैंट शूज़ पहन के तैयार हो जाता था।
हाँ,
क्या बात है बेटा, आज पापा का बर्थडे है, आज मम्मी का बर्थडे है।
अच्छा,
हाँ, बिना कोट के वो रहता ही नहीं था अपने भी बर्थडे पे।
जब तैयारी, जब तैयारी के वक्त आई तो फिर क्या किया?
तब तो वही मतलब निक्कर पहन लिया है, टी शर्ट पहन लिया है, बस थोड़ा साफ सुथरा होना चाहिए।
मेहनत तो सबसे ज़्यादा आपको करना पड़ता होगा, खाना क्या खाएगा, खाना पीना क्या।
हमें क्या, मेहनत तो उसने किया है, लेकिन ये है कि खाने में, जी जी, खाने में, हाँ, मुझे हरी सब्जी नहीं खानी है, मुझे परवल नहीं खाना है, मुझे आलू टमाटर खाना है, मुझे राजमा खाना है, छोला खाना है, दूध सिर्फ पीना है।
नहीं, मेहनत तो क्योंकि माँ बाप, माँ जो है वो जड़ है, माँ जननी है, क्योंकि उसमें जो भी है। अच्छा,
हाँ, दूध क्यों नहीं है घर में, अभी जाओ और दूध मम्मी लेकर के आओ, मुझे दूध पीना, दूध जितना पिला
पैसों की दिक्कतें आती होगी, परेशानियाँ होती होगी, है ना?
आती क्यों नहीं है, मिडिल क्लास की फैमिली है तो वो तो होता ही है।
क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली, हाँ, तो बच्चे को समझाना भी बड़ा मुश्किल होता है, भाई हमारे पास पैसे नहीं, रुक जाओ,
वो इतना ज़िद्दी था कि अभी बाल कटवाने हैं, बेटा पैसा नहीं है। क्यों नहीं है मम्मी पैसा?
फिर वो सवाल तो जवाब देना
हाँ तो ठीक है बेटा, कहीं से लेके जा, तू कटवा के आ।
तो कटवा का
हाँ, कटवा के आता था
अब वो ias बन गया,
जी।
अब आपका क्या रिएक्शन है, अब क्या सोच रही हैं कि अब हमारे लिए क्या करेगा या हम?
बहुत खुशी है, हमारे लिए कुछ करे या ना करे, हम तो मम्मी पापा हैं, हम उसके लिए किए, वो हमारे लिए करे या ना करे, मेरा बेटा स्टैंड हो गया, इससे बड़ी खुशी मुझे कुछ नहीं है।
अच्छा, उससे बड़ी खुशी कुछ नहीं है।
कुछ भी नहीं।
सोच रहे थे कि मतलब ऐसा हो जाएगा एक दिन अचानक होगा।
जी, मैंने सोचा था कि मैंने पति के लिए सपना देखा था।
हाँ? कितने पूजा पाठ पर की। अच्छा, पति के लिए सपना देखा था।
जी, हस्बैंड ने ias की तैयारी की है और इंटरव्यू से वापस लव मैरिज किया है।
हाँ। हम्म। अच्छा, शादी तो आपके पहले हो गई थी तब ये तैयारी कर रहे थे। अच्छा, लव मैरिज किया था।
हाँ, ट्वेल्थ क्लास में थे तभी हमने लव मैरिज कर लिया।
यही नहीं, वहाँ वहाँ की बात कर रहे हैं कि
हमें पता था कि ये ias
वहाँ के वहाँ के
यहाँ का बात कर रहे हैं? वहाँ तो लव मैरिज उस समय तो बड़े
वहाँ की बात।
हाँ, बहुत बहुत हंगामा हो गया था, गोली
खतरनाक वाले। हाँ,
हंगामा हो गया।
बारूद चलने वाली हालत हो गई थी।
हम हम
गोली वोली चल गई थी।
हाँ जी, हाँ जी।
भूमिहार हैं और ये ब्राह्मण हैं।
अरे बाप रे, गोली चली होगी वहाँ तो।
हाँ हाँ, खूब हुआ था। और हमारा सपना था कि ये ias बनेंगे, लेकिन हमारा सपना पूरा नहीं हुआ। और हमारे परिवार ने पूरा साथ दिया मुझे, जो भी परिवार ने, पूरे परिवार ने, इनकी बहन, इनके भाई, मतलब जिसका जितना योगदान होना चाहिए सबने किया।
पति अच्छा, परिवार ने साथ दिया सबने, और सबका सपना आज साकार हो।
सबका सपना सा, साकार कर दिया बेटे ने।
कब सिद्धार्थ लौट कब रहा है वहाँ? कितने दिन की ट्रेनिंग है उसकी?
अभी तो आज बात हुई है उससे, तो बता रहा था कि आईजी साहब उसको चार दिन की मोहलत देने को कह रहे हैं कि चार पाँच दिन की अधिक से अधिक छुट्टी दे सकते हैं। इसके बाद फिर UPSC से कुछ जाता होगा लेटर वगैरह, इसके बाद रिलीज कर, तो उन्होंने कहा उसके बाद ही हम तुम्हें छोड़ेंगे।
हाँ, लेटर जाते हैं।
तो पाँच छः दिन के लिए मतलब एक ऐसे ही नॉर्मल सी लीव उसको दे रहे हैं, तो संडे को सिद्धार्थ आ रहे
अरे आइए, आप ही आइए, आप आइए, इधर आइए ना।
ये बड़ी मम्मी है।
ये
अरे तब तो अभी तो कहानी पूरी सुन, आप ही क्यों सुन रहे थे।
हाँ, ये यही है।
आप लोगों ने बहुत मेहनत की है, है ना?
हाँ भैया, मेहनत हम क्या किए, मेहनत बेटा हमारा किया।
बेटा नहीं, ये पूरा श्रेय माँ बाप को ही जाता है जिसने ये जन्म दिया, शरीर दी और तमाम सारी चीजें जो है फैसिलिटेट की।
हम तो मेहनत किए। हाँ हाँ हाँ, जो आके हम लोगों अप, अपना नाम तो रोशन किया, हम लोगों अपना नाम रोशन कर रहा है, पूरे गली मोहल्ले का नाम रोशन कर रहा है,
पूरे गली मोहल्ले नहीं बल्कि पूरे, हाँ, Azamgarh का नाम रोशन कर दिया ना।
हाँ Azamgarh.
Azamgarh का नाम रोशन कर रहा है। सपना यही देखा था, इनसे सपना देखते देखते बेटा साकार किया।
हाँ हाँ, देवर जी पूरा नहीं कर पाए थे इधर,
हाँ, अब देवाजी पूरे नहीं कर पाए, बेटा कर दिया है मेरे।
बेटा कर दिया। कई ias का इंटरव्यू किया। ये सपने, ये अपने, ये पराये, ये तमाम सारी चीज़ें वो कहीं ना कहीं अलग हो जाती है। जब अपनों की सपनों की बात आती है और एक व्यक्ति में वो सपना देखा जाए और उसे साकार अगर हो जाए तो वाकई में वो किसी वरदान से कम नहीं है। तो ये शुक्ला जी के परिवार के लिए एक वरदान है, आसपास के लोगों के लिए वरदान है। शुक्र है कि आने वाले दिनों में उसे यूटी ही मिले और वो नरेला की समस्याओं से बहुत रूबरू हो चुका है, दिल्ली की समस्याओं से बहुत रूबरू हो चुका है, शायद वो दिल्ली का ही एक अच्छा अधिकारी बन पाए, हम यही उम्मीद करते हैं। शुभकामनाएं tv9 की तरफ से। कैमरामैन राहुल सिंह के साथ मैं सुमन कुमार, tv9।